हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। मैं हूं एकता, स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Khana On Demand में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Oats And Sesame सीड के लड्डू की रेसिपी, जो कि प्रोटीन और फाइबर में बहुत ज़्यादा रिच है। इन लड्डुओं में मैंने रिफाइंड शुगर और ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं इन लड्डुओं को। इनको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है ये हाफ बाउल Oats. इनको गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट करना है। Oats की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा लड्डू बनाने हैं तो ज़्यादा Oats ले सकते हैं, कम बनाने हैं तो कम क्वांटिटी में ले सकते हैं। It's totally up to you. इनको रोस्ट होने में फाइव टू सिक्स मिनट का टाइम लगेगा, क्योंकि हमें हाई फ्लेम पे नहीं करना, नहीं तो ये जल जाएगा। Oats रोस्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इनको मैं बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। इसके बाद मैंने ये सीसमे सीड लिए हैं। इनकी क्वांटिटी भी आपके अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर ज़्यादा लड्डू बनाएंगे तो ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे, कम लड्डू बनाएंगे तो कम क्वांटिटी में लेंगे। इनको भी गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट करना है। कॉन्स्टेंटली चलाते रहना है, नहीं तो ये बहुत जल्दी जल जाते हैं। इसको रोस्ट होने में दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा। गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। सीसमे सीड में बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है, जो आपके बोन्स के लिए भी बहुत अच्छा होता है, तो अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें। ये भी रोस्ट हो गए, इनको भी मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। इसके बाद मैंने लिए हैं ये ड्राई फ्रूट्स, ये आलमंड्स हैं। आप चाहें तो अपने हिसाब से दूसरे भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। इनको ज़्यादा जलाना नहीं है, बस थोड़ा सा रोस्ट करना है। ये भी रोस्ट हो गए हैं।
और ये सारे ड्राई जो भी रोस्टेड इंग्रेडिएंट था इनको मैंने बाउल में ले लिया है। इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी ऐड करूँगी मैं। ये चिया सीड है, इनको डालूँगी। Weight loss में बहुत अच्छे होते हैं चिया सीड। और ये सिनेमन पाउडर लिया है मैंने, इसके अलावा कार्डमम के सीड लिए हैं और ये जैगरी लिया है शुगर की जगह पर। सारे इंग्रेडिएंट को, जो भी रोस्टेड इंग्रेडिएंट थे उनको मैंने ब्लेंडर में डाल लिया है और इनको ब्लेंड कर ले, थोड़ा थोड़ा करके, जो जैगरी है उसको थोड़ा थोड़ा करते हुए ब्लेंड करेंगे। और ये लीजिए ब्लेंडेड मिक्सचर, ये इस तरीके से कुछ आएगा। आप चाहें यहाँ पर तो थोड़ा सा घी ले सकते हैं अपने हाथ में लगा के, लेकिन मैं ने मैं ऑयल का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ तो मैं नहीं ले रही हूँ। आप चाहें तो ले सकते हैं, बिना घी के भी बन जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरीके से लड्डू बना लेने हैं। और लीजिए ये healthy oats and sesame seed के लड्डू बनकर तैयार हैं। इनको मैंने थोड़ा सा कैश्यू से गार्निश कर लिया तो अच्छे लग रहे हैं दिखने में। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं और आप इनको गिल्ट फ्री होके ले सकते हैं। तो I hope आपको लड्डू की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel and thank you.